ओके गाइज, अब हमारी फाइट जो है वो है कैंग के साथ में। तो आप सभी लोगों को पता है, इसके बाद इसको 4 बार ही मारना पड़ेगा हमें, मतलब 24 लाख समथिंग इसकी हेल्थ है टोटल में। और बहुत ट्रिकी फाइट्स होंगी, हर एक फाइट ट्रिकी होगी। मैं यहाँ पे ये टीम क्यों लाया हूँ बता देता हूँ आपको। पहला फेज जो होगा वहां पे हमें सबसे ज्यादा यूनिक बफ रखने, मतलब अपने ऊपर बफ्स रखने। जैसे odin के ऊपर बफ रहता है, जितने ज्यादा बफ रहेंगे उतना अटैक हमारा हर एक बफ पे 30% बढ़ता जाएगा। दूसरे फेज में जितने ज्यादा डिबफ्स होंगे उतना 30% अटैक बढ़ता जाएगा। और तीसरे फेज में फिर से हम पे जितने ज्यादा बफ होंगे उतना अटैक बढ़ता जाएगा। फोर्थ फेज में भी वो फिर वापस आएगा कि डिबफ जितने ज्यादा होंगे, इसलिए हम nick को लाया हूं डिबफ के लिए, टॉर्च को लाया हूं डिबफ्स के लिए, ओमेगा सेंटिनल बफ भी रखती है, डिबफ भी रखती है, odin बफ रखता है, एंड हल्क बस्टर जो है बफ भी रखता है, डिबफ्स भी रखता है। तो ये था यहाँ पे, इसके लिए लाया मैंने। तो कैंग के साथ हमें फाइट करनी है। सबसे पहले तो मैं odin को डेफिनेटली मैं odin को लेके जाने वाला हूं। यहाँ पे पहला फेज है, हमें यहाँ पे क्या करना होगा, पहले फेज में हमें यहाँ पे सबसे ज्यादा अपने ऊपर बफ रखने पड़ेंगे। जब भी ये वाउंड होगा तो हमें अपने ऊपर बफ रखने हैं, मतलब जितने ज्यादा बफ होंगे उतना ज्यादा अटैक हमारा बढ़ेगा और उतनी जल्दी हम इसे मार पाएंगे। एंड गाइज चलो फाइट करते हैं, फाइट के अंदर समझाते जाऊंगा कैसे इसे मारना है। ओके गाइज, यहाँ पे हम कैंग को 4 तरीके से मार सकते हैं, 4 तरीके से हम चार्जेस ले सकते हैं। जैसे सबसे पहला मैंने इंटरसेप्ट किया, वहां पे देख रहे हो ग्रीन कलर का सिग्नल आ गया, वो इंटरसेप्ट वाला है। दूसरा जो मैं करूंगा यहाँ पे, जैसे आप मैंने इसको पैरी करके मारा और यहाँ पे पैरी वाला सिग्नल आ गया, मतलब वापस से आप ये वाला नहीं कर सकते हो, अगर किया तो स्टन हो जाओगे। अगर आपने वापस से पैरी करके मैंने इसको फिर से मारा होता, मैं ही स्टन हो जाता और वो मुझे मारता। हम बार बार सेम रिपीट नहीं कर सकते हैं, हम 4 तरीके से मार सकते हैं। तीसरा तरीका जो है, हैवी जैसे ही देगा वैसे ही मारना शुरू कर दो। जैसे मैंने अभी यहाँ पे हैवी करके इसको मारने की ट्राई की और यहाँ पे मेरा एक चार्ज बन गया, हमने डेक्स किया तो चार्ज बन गया। आप डेक्स करके या तो इसकी बीम डेक्स करो या तो पैरी करो, उससे आपको चार्ज मिलेंगे। जैसे वहां पे अगर मेरी साइड देख रहे हो, 2 चार्जेस हो चुके हैं ग्रीन कलर के, अगर आप लोग देखो 2 चार्ज। यहाँ पे जैसे इसने स्पेशल छोड़ा, मेरा डेक्स सही से नहीं हुआ और यहाँ पे मैं इसको मार नहीं पाया। चौथा तरीका यही था, जैसे ही अपना स्पेशल छोड़ता है आप इसको मार सकते हो। यहाँ पे मैं हैवी रिपीट नहीं कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं फिर से इसको स्टन करके मार सकता हूँ या तो मैं इसको इंटरसेप्ट करके मार सकता हूँ। जो कमांड ऊपर है वो आपको रिपीट नहीं करना है, उसके ऑल्टरनेटिव में रिपीट करना है। या तो पैरी कर लो, या तो इंटरसेप्ट कर लो, या तो स्पेशल बना लो उसका। तो यहाँ पे मैंने इंटरसेप्ट किया, यहाँ पे एक और चार इंटरसेप्ट किया। अब मैं इंटरसेप्ट करके नहीं मार सकता वापस से इसे। मैं यहाँ पे डेक्स अच्छे से नहीं कर पा रहा था क्योंकि मेरी टाइमिंग की गड़बड़ हो रही थी। आगे बताता हूँ और। ओके गाइस, 2 चार्जेस मैं बना चुका था, तो 2 चार्ज हमारे को वापस आएंगे। एंड अब यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पे पैरी भी कर, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। यहाँ पे अभी कोई भी सिग्नल नहीं आ रहा, हमने इंटरसेप्ट करके हमने इसको पैरी करके मारा। अब हम पैरी वापस से नहीं कर सकते, अगर मैंने पैरी किया मुझे मार पड़ेगी। यहाँ पे इंटरसेप्ट किया मैंने, एक और चार्ज यहाँ पे बनाया, मतलब एक और तरीका हमने इस्तेमाल किया, लेकिन हम यहाँ पे डेक्स नहीं कर पाए, नहीं पैरी कर पाए इसकी बीम को, इसलिए हमें चार्ज नहीं मिलेगा। चार्ज आपको सिर्फ और सिर्फ तब मिलेगा जब आप डेक्स कर पाओगे या तो पैरी कर पाओगे। मैंने यहाँ पे डेक्स किया, देखो मैंने सेम रिपीट किया। मैंने क्या किया, इसने हैवी छोड़ा, मैंने वापस से मारा, इसलिए मैं स्टन हो गया और मुझसे मेरे को मारने लगा।
सेम प्रोसीजर आपको रिपीट नहीं करना है, ऑल्टरनेटिव पे जाना है। मैं पहली बार कैंग के साथ फाइट कर रहा हूँ, इसीलिए टाइमिंग में गड़बड़ हो रही थी, हमें नहीं समझ में आ रहा था टाइमिंग कैसे करनी है। देखो मैंने यहाँ पे पैरी करके इसको मारा था, फिर से मैंने यहाँ पे वही गलती की और पैरी करके इसको मारने की ट्राई किया। अब मैं पैरी नहीं कर सकता हूँ, मेरे को इंटरसेप्ट अब मैंने इंटरसेप्ट कर दिया, अब इंटरसेप्ट नहीं कर सकता, मैं पैरी कर सकता हूँ, या तो मैं इसको जब ये हैवी फेंके तब मार सकता हूँ। यहाँ पे 3 चार्जेस हमने बना लिए हैं। यहाँ पे जैसे ही इसने स्पेशल छोड़ा मैंने इसको मारा एंड वहाँ पे सिग्नल बन चुका है, हम पैरी फिर से नहीं कर सकते। देखो मैंने डेक्स किया तो मुझे चार्ज मिल गया, यहाँ पे इंटरसेप्ट किया तो मुझे चार्ज नहीं मिला क्योंकि डेक्स नहीं कर पाया मैं। ये बीम जो होती है यहाँ पे टाइमिंग में गड़बड़ हो रही थी, इसलिए मेरे से चार्जेस नहीं बन रहे थे। तो मैं वापस से आया हूँ यहाँ पे। अब अभी हम कुछ भी कर सकते हैं, हम पैरी कर सकते हैं, इंटरसेप्ट कर सकते हैं, मीडियम अगर हैवी फेंके तो मार सकते, कुछ भी कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे हमने 4 चार्जेस है हमारे पास, मतलब 4 बारी डेक्स। यहाँ पे मैंने पैरी करके इसको मारा, यहाँ पे एक डेक्स बनाया मैंने, एक चार्ज बनाया मैंने। अब मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंटरसेप्ट कर सकता हूँ। हैवी दिया इसने लेकिन ये बच गया। यहाँ पे इंटरसेप्ट किया मैंने, अब मैं वापस से इंटरसेप्ट नहीं कर सकता हूँ, अगर मैंने किया तो मुझे मार पड़ेगी, मैं स्टन हो जाऊँगा। यहाँ पे इसने हैवी फेंकने का ट्राई किया एंड यहाँ पे मैं डेक्स नहीं कर पाया, मैंने ब्लॉक पे ही लिया सारा डैमेज। डेक्स करना इसकी स्पेशल, अब जितनी बीम्स होगी सारे अगर डेक्स करोगे तो ही इसको मार पाओगे। जैसे ही मेरे पास 10 चार्ज हो जाएंगे वैसे ही ये वोंट हो जाएगा और हम इसे मार पाएंगे। तो ये तरीका है इसे मारने का। फिलहाल मेरे से गड़बड़ हो रही थी, मेरी टाइमिंग अच्छी नहीं बैठ रही थी क्योंकि पहली बार खेल रहा था, हमें नहीं समझ में आ रहा था कैसे बीम होगी, कैसे क्या होगा। पैरी नहीं कर सकता मैं, इंटरसेप्ट कर सकता हूँ, या तो जब ये हैवी फेंके तब मैं इसको मार सकता हूँ। अब इसे स्पेशल छोड़ा तो मैं इसको मार सकता हूँ यहाँ पे, लेकिन मैं बचा ही नहीं क्योंकि मेरे डेक्स नहीं हुआ लास्ट में। जैसे ही जैसे ये फाइट चलती है वैसे वैसे मैं डेक्स करना भी सीख जाता हूँ, टाइमिंग भी सही बैठती है और अच्छे से सारे फेजेस भी कंप्लीट होने लगते हैं। आगे आगे देखो अभी 5 चार्ज है हमारे पास, हमें 5 और चार्ज बनाना है। हम पैरी नहीं कर सकते हैं, हमें इंटरसेप्ट ही करना होगा। यहाँ पे हैवी फेंका इसने, मैंने इसे मारने का ट्राई किया और बच गई इसको मार। एंड हम हैवी नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे सिग्नल ग्रीन कलर का हैवी है कि हैवी नहीं कर सकते। हमने यहाँ पे मारा इसे हैवी पे एंड अब हम पैरी नहीं कर सकते वापस से, अगेन हम पैरी नहीं कर सकते। हमने इंटरसेप्ट किया, हम इंटरसेप्ट नहीं कर सकते। अब यहाँ पे हमको इसकी बीम्स को डेक्स करना ही होगा ताकि चार्जेस बिल्डअप हो, एंड चार्जेस अगर बिल्डअप नहीं होंगे आप यहाँ पे चार्जेस नहीं बना पाओगे और वोंट नहीं कर पाओगे। मैं 5 चार्जेस बना के बैठा हूँ, लेकिन मैं अभी तक यहाँ पे डेक्स, ये देखो मैंने डेक्स अप करना सही तरीके से स्टार्ट किया, 6 हो चुके हैं हमारे चार्ज। मैं पैरी नहीं कर सकता अगेन, अब मुझे स्पेशल पे इसे मारना पड़ेगा, टाइमिंग मिल चुकी है, हमें मारना पड़ेगा, लेकिन मैं नहीं मार पाया इसे। एंड यहाँ पे हमने स्टन इम्यून, क्योंकि यहाँ पे अगेन मैंने वही सेम प्रोसीजर रिपीट किया, सेम स्टेप रिपीट किया, इसलिए मैं स्टन हो गया और उसने मेरे को मार दिया।
अगेन हम यहाँ पे आ चुके हैं, 6 चार्ज हमारे पास ऑलरेडी है, 4 चार्जेस और बनाने हैं। पहले फेज़ में बहुत दिक्कत आती है, मुझे बहुत दिक्कत आई। देखो मैं यहाँ पे डेक्स करना सीख गया हूँ, टाइमिंग बैठ रही थी अच्छे से, हमने पैरी किया, इंटरसेप्ट किया। अगेन हम यहाँ पे पैरी कर चुके हैं, अब हम इंटरसेप्ट करना होगा, या तो जब ये हैवी फेंकेगा तब हम मार सकते हैं इसे। अब हम स्पेशल पे भी मार सकते हैं अगर हमने अच्छे से डेक्स किया। यहाँ पे देखो 9 चार्जेस बना, 10 चार्जेस हो चुके हैं। अब मुझे एक और बार इसको मारना है, स्टन करूँ या कुछ भी करूँ, बस एक हिट लग। अब यहाँ पे मारा, अब ये वांटेड हो चुका है, अब हम इसे धड़ाधड़ मार सकते हैं। देखो मैंने इसे मारा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, मेरे पास 1 2 3 4 बफ है, मतलब 4 × 3 120% मेरा अटैक बूस्ट हो चुका है। यहाँ पे मैं जा रहा हूँ स्पेशल 3 पे ताकि और बफ आए मेरे पे एंड मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसे डैमेज दे पाऊँ और मल्टीप्लायर हो जाए हमारे अटैक में। एंड 81% पे पहुँचा दिया है, 77% पे पहुँचा दिया है। यहाँ पे हम हैवी देना शुरू करते हैं, एनर्जाइज बफ आएंगे, जल्दी से जल्दी पावर गेन होगा, हम स्पेशल 2 भी दे पाएंगे। एंड यहाँ पे स्पेशल 2 देने वाला था मैं, लेकिन ये ठीक हो चुका है, 55% है। अगेन हमें 10 चार्ज बनाने होंगे। पहला ही फेज चल रहा है, पहला फेज का तब खत्म होगा जब यहाँ पे पूरा ये 1% पे जाएगा। तो अभी भी यहाँ पे हमें 10 चार्ज वापस से बनाने होंगे, फिर से ये वोंट होगा और फिर से इसे मारना होगा। तो यहाँ पे एक चार्ज मैंने बना लिया है, मतलब पैरी नहीं कर सकता। देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट की, यहाँ पे मुझे मार पड़ी, मैं स्टन हो गया। हमको सेम चीज़ रिपीट नहीं करनी है भाई। यहाँ पे हमने डेक्स किया एंड यहाँ पे मैं डेक्स नहीं कर पाया, इसलिए मैंने ब्लॉक भी डैमेज लिया। यहाँ पे मैं डेक्स नहीं कर पाया, यहाँ पे टाइमिंग नहीं बैठी, ट्राई मैं कर रहा था लेकिन नहीं हो रहा था। इंटरसेप्ट मेरे को वापस से नहीं करना है, हम यहाँ पे हैवी नहीं दे सकते वापस से। इंटरसेप्ट कर दिया मैंने, यहाँ पे 2 चार्ज हो चुके हैं एंड यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक और डेक्स किया, 3 चार्ज हो चुके हैं। हम पैरी नहीं कर सकते वापस से। अब इसे स्पेशल छोड़ा, अगर हमने सही तरीके से डेक्स किया, लेकिन मैं कर नहीं पाया यहाँ पे डेक्स। एंड यहाँ पे मैंने इंटरसेप्ट करने का ट्राई एक और प्रोसीजर किया, 4 चार्जेस बना लिए। हम इंटरसेप्ट वापस से नहीं कर सकते थे इसलिए मैं स्टन हो गया। 4 चार्जेस हो चुके हैं हमारे यहाँ पे एंड यहाँ पे हमें मार पड़ी क्योंकि डैमेज ओवर टाइम दे रहा था ये। अब हमारे पास 4 चार्जेस ऑलरेडी से है, हमें 6 चार्ज और बनाने हैं। यहाँ पे देखो मैंने मारने का ट्राई किया है इसे, अब हम पैरी नहीं कर सकते, हमें यहाँ तो इंटरसेप्ट करना होगा, यहाँ तो ये देखो हैवी फेंका, अब मैं मार सकता हूँ इसे। यहाँ पे एक ओपनिंग मिल चुकी है हमें एंड यहाँ पे मैंने मारा इसे। अब मैं हैवी वापस से ये स्टेप नहीं कर सकता, मुझे यहाँ तो पैरी करना होगा, यहाँ तो इंटरसेप्ट करना होगा, यहाँ तो इसका स्पेशल जब बनेगा। देखो मैंने इसे मारने का ट्राई किया, पैरी करके मारा, अब पैरी वापस से नहीं कर सकता मैं, हमें ये डेक्स करना होगा। हम डेक्स नहीं कर पा रहे थे इसलिए मैं यहाँ पे चार्जेस भी नहीं बना पा रहा था। 5 चार्ज हुए अभी हम यहाँ हमारे यहाँ पे एंड यहाँ पे मैंने पैरी किया, यहाँ पे अगेन मैंने हैवी इंटरसेप्ट किया एंड यहाँ पे हैवी फेंका इसने। ओके, हम यहाँ तो पैरी कर सकते हैं, यहाँ तो ये हैवी फेंक, अरे यार इसने मेरे को स्पेशल दे दिया, मेरे को लगा नहीं था स्पेशल देगा लेकिन दे गया, कोई बात नहीं। हमें यहाँ पे हम पैरी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे। हाँ पैरी किया मैंने, यहाँ पे डेक्स किया, 6 चार्जेस हो चुके हैं यहाँ पे, वापस से पैरी नहीं कर सकता मैं, ये ध्यान रखो। एक और डेक्स किया मैंने, हैवी दिया है, मतलब यहाँ पे इंटरसेप्ट किया, मैं पैरी कर सकता हूँ, यहाँ पे इंटरसेप्ट वाला साइन है वहाँ पे।
यहाँ पे हमसे डेक्स नहीं हो रहा था ये वाला, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे 9 चार्जेस बना चुके हैं। डेक्स अब होना सही तरीके से हो गया था, स्टार्ट टाइमिंग बैठ गई थी मेरी, मेरे को पता चल गया था कौन सी टाइम पे क्या फेंकता है वो। हम यहाँ पे पैरी करके मार सकते हैं। हाँ यहाँ पे देखो, अब मैंने यहाँ पे वाउंड कर दिया है ऐसे। अब हम जल्दी से जल्दी इसे यहाँ पे ये वाला फेज खत्म करने का ट्राई करते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा बफ बनाते हैं। यहाँ पे मैंने 10 चार्ज बनाए, जैसे ही 10 चार्ज होंगे ये वाउंड हो जाएगा और आप लोग इसको मार पाओगे। तो स्पेशल 3 पे और बफ बनाने का ट्राई कर रहा था मैं यहाँ पे, एंड स्पेशल 1 भी स्पैम कर सकते हैं हम, ताकि हमारे पास ट्रू एक्यूरेसी वाला भी बफ आ जाए। लेकिन स्पेशल 2 पे ज़्यादा डैमेज मिलेगा यहाँ पे। एंड स्पेशल 2 दिया मैंने, 22% पे है ये, एंड ये पहुँच चुका है 7% पे। एंड मैं नहीं चाहता वापस से ये वापस आए। एंड 1% पे है अभी ये। ओके अभी तक और है, शिट, थोड़ा सा और मारना है इसे, फिर ये फिर से ये आ जाएगा सेकंड फेज में। ओके तो गाइस थोड़ा सा मारना है, आप लोग इसको ब्लॉक पे भी डैमेज दे सकते हो, ऐसे भी डैमेज दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा मारना है ताकि ये दूसरे फेज में आ जाए यहाँ पे। एंड ये बड़ा बड़ा हरामी बंदा था, मेरे को आने नहीं दे रहा था। मतलब एक चार्ज मैंने बनाया है, लेकिन ये बंदा मेरे को दूसरे फेज़ में लाने नहीं दे रहा था इसको, लेकिन कोई नहीं, हमने लाया था इसको दूसरे फेज़ में। यहाँ पे मैं पैरी करके मैंने इसको किया यहाँ पे, एंड मैं वापस से पैरी नहीं कर सकता, स्टन हो जाऊँगा। ओके तो ये दूसरा फेज़ इसका शुरू हो चुका है। दूसरे फेज़ में क्या करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा डीबफ्स रखने हैं यहाँ पे। डीबफ मतलब ब्लीड, इंसरनेट, शॉक, जो भी दे सकते हो वो दे दो इसको, रप्चर जो भी दे सकते हो। यहाँ पे हमने चार्जेस बनाने, 10 चार्ज अगेन बनाने हमें। सेम प्रोसीजर है, कुछ डिफरेंट नहीं है यहाँ पे। बस ये है कि आपको इसकी बीम्स की जो स्पीड होगी वो ध्यान में रखनी होगी आपको। यहाँ पे रेगुलर स्पीड है, एंड मैं पैरी करके देखो, मैंने पैरी करके वापस से पैरी किया, इसको पैरी करके मारने का ट्राई किया, मैं स्टन हो गया। मेरी सेकंड लाइफ आ चुकी है यहाँ पे। एंड एक चार्ज है हमारे पास, हम इंटरसेप्ट नहीं कर सकते वापस से इसे। एंड यहाँ पे मैंने मारा, स्लो मोशन है यहाँ पे, तो स्लो मोशन में आपको डेक्स करना था। एंड यहाँ पे आपको स्पीड दिखाते जाएगा जब भी ये बीम फेंकेगा। अभी देखो यहाँ पे ब्लॉक कर, इसने मैंने सेम चीज़ रिपीट की तो मुझे मार पड़ी, स्टन इम्यूनिटी। ओके यहाँ पे मेरे पास कॉर्नर कर दिया था इसलिए मेरे पास टाइम नहीं रहा। ओके तो गाइज यहाँ पे ह्यूमन टॉर्च लेके आया हूँ, कुछ चार्जेस हमने बना लिए, 4 चार्जेस बना लिए, पैरी कर लिया है मैंने। अब मैं पैरी नहीं कर सकता, मुझे इंटरसेप्ट करना होगा यहाँ। तो जब ये हैवी फेंकेगा तब हम इंटरसेप्ट किया मैंने। यहाँ पे एक और चार्ज बना चुका हूँ मैं यहाँ पे। एंड अब मैं पैरी कर सकता हूँ, पैरी करके वापस से मैंने किया, पैरी वापस नहीं कर सकता, मैं स्टन हो जाऊँगा, मुझे इंटरसेप्ट ही करना पड़ेगा। यहाँ तो ये हैवी फेंकेगा तब मुझे इसे मारना होगा। ये देखो मैंने यहाँ पे वही चीज़ रिपीट की और मैं स्टन हो गया। गलतियाँ हो रही थी लेकिन कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे 7 चार्जेस हम बना चुके हैं एंड यहाँ पे मारा हमने इसे, रेगुलर स्पीड है, हमें डेक्स करना होगा। 8 चार्जेस हो चुके हैं हमारे, हम यहाँ पे पैरी करके वापस कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं डेक्स करने का ट्राई किया लेकिन हुआ नहीं मुझसे, हम पैरी वापस नहीं कर सकते। 8 चार्जेस हम बना चुके हैं।
ओके गाइज, यहाँ पे मैं ओमेगा सेंटिनल लेके आया हूँ। 2 चार्जेस हमें बनाने हैं। हम यहाँ इसे हैवी फेंका, मैं इसको मारूंगा यहाँ पे। एंड यहाँ पे डेक्स किया, एक चार्ज। अब हम हैवी पे वापस नहीं मार सकते, हमने पैरी किया। यहाँ पे 10 चार्ज हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पे मारना होगा। यहाँ पे वोंडेड हो चुका है। जितने ज़्यादा डिबफ होंगे उतना आपका अटैक रेटिंग जो है मल्टीप्लायर होगा और उतना डैमेज मिलना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप लोग देखो, मैं इसको लेके आया, मैंने सोचा ज़्यादा डैमेज होगा, लेकिन बहुत कम डैमेज दे रही थी ये, तो इसलिए मैं यार यहाँ पे ज़्यादा डिबफ तो लगा पाया लेकिन डैमेज तो नहीं मिल रहा था। लेकिन कोई नहीं, हम फिर से कोई और चैम्पियन देखेंगे और इसे मारेंगे। एंड यहाँ पे मैंने इसको 74% पे लेके आया हूँ। एंड वापस से अब हमें 10 चार्ज बनाने होंगे ताकि हम इसको वापस से वाउंड कर सकें एंड मार पाए। तो एक चार्ज यहाँ पे नहीं बना क्योंकि मैं यहाँ पे डेक्स अच्छे से नहीं कर पाया। एंड यहाँ पे एक डेक्स किया तो एक चार्ज मिल गया हमें, हम पैरी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे एक और डेक्स किया, अब हम पैरी, अब मैंने मारा होता मैं स्टन हो जाता। तो हमें इंटरसेप्ट करना होगा, यहाँ तो जब ये हैवी फेंकेगा तब मारना होगा इसे। तो और यहाँ पे हमने इंटरसेप्ट किया 2, अब हम पैरी कर सकते हैं इसे। पैरी किया मैंने, यहाँ पे डेक्स किया, 3 चार्ज हो गए। यहाँ तो इंटरसेप्ट करो, यहाँ तो हैवी ओके, यहाँ पे इसे स्पेशल फेंका। अब मैं इसको मार सकता हूँ क्योंकि मेरे पास ओपनिंग है एक। यहाँ पे मारा मैंने, स्लो मोशन में है तो हमें डेक्स करना होगा। 4 चार्जेस हो चुके हैं यहाँ पे। एंड पैरी किया मैंने, वापस से एक डेक्स किया, 5 चार्ज हो चुके हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे हमें इंटरसेप्ट करना होगा इसे। यहाँ ये देखो हैवी फेंका इसने, यहाँ पे अभी भी मार सकते हैं, 6 चार्ज हो चुके हैं। अब मैं हैवी पे वापस नहीं मार सकता इसे। पैरी किया मैंने वापस से। एंड अरे शिट, मैंने डेक्स करना था, थोड़ी गड़बड़ हुई टाइम में एंड हमें यहाँ पे मार पड़ गई। मैंने और ऊपर से मैंने सेम चीज़ रिपीट कर दी थी। ओके, हमारे पास 6 चार्जेस है यहाँ पे। एंड अब हमें इसे, अरे शिट, आते आते पिट गए यार। ओके, हमें एक ओपनिंग मिल चुकी है। फास्ट फॉरवर्ड मतलब बहुत तेज़ ये बीम मारने वाला था और बहुत आपको रेगुलर स्पीड में दे रहा है, डेक्स करो। एंड यहाँ पे स्लो मोशन है तो आपको आराम से डेक्स करना है। यहाँ पे सबसे ईजी स्लो मोशन है। आप लोग देखो पैरी किया मैंने अगेन, यहाँ पे रेगुलर स्पीड थी, अब हम मार सकते हैं इसे। अब यहाँ पे हमें टाइमिंग मिल चुकी है और हम इसको धड़ाधड़ मारने का ट्राई करते हैं। फिलहाल देखते हैं, 74% पे छोड़ा था, अभी देखते हैं हम किधर तक पहुंचा सकते हैं इसे। एंड मैं स्पेशल 3 देने का ट्राई भी करूंगा। सेकंड लाइफ है तो स्पेशल 3 भी बहुत अच्छा काम करेगा यहाँ पे। एंड हम 2-3 ब्लेड लगा चुके हैं इसे, 34% पे ले आ चुका हूँ मैं यहाँ पे। एंड 29-28% पे है ये। Let's see, देखते हैं यहाँ पे कितना डैमेज मिलेगा। एंड 25%, ठीक है, कोई बात नहीं। एक और बार हमें यहाँ पे फिर से चार्जेस बनाने होंगे। ओके, स्पेशल 2 में पहुँच चुका है ये। मैं नहीं चाहता था स्पेशल 2 में पहुँचे, मेरे को नहीं पता यार कैसे होता है स्पेशल 2 इसका। ओके भाई साहब, खतरनाक है यार स्पेशल 2 तो इसका। वैसे कोई बात नहीं, हमने थोड़ा बहुत मार दिया ऐसे।
ओके तो गाइज यहाँ पे वापस मैं ओमेगा सेंटिनल को रिवाइव करके लाया हूँ। रिवाइव फार्म कर लो, इसके लिए रिवाइव लगता है। अब देखो मैंने पैरी किया, पैरी नहीं कर सकता वापस से, यहाँ तो इंटरसेप्ट ही करना। यहाँ पे हैवी फेंका, हम मार सकते हैं, हैवी पे मार सकते हैं इसे। 2 हमारे चार्ज हो चुके हैं, हम हैवी पे वापस नहीं मार सकते। पैरी किया मैंने, एक और चार्ज मिल गया हमें यहाँ पे। अब मैं वापस से पैरी नहीं कर सकता इसे। एंड हमें यहाँ पे देखो मैंने सेम चीज़ की एंड मुझे मार पड़ी यहाँ पे, देख रहे हो। यही गलतियाँ मेरे से हो रही थी, कोई बात नहीं। यहाँ पे समझ में आ रहा था आगे आगे करना क्या। हम पैरी नहीं कर सकते, पैरी कर सकते हैं लेकिन मार नहीं सकते पैरी के बाद। तो ये चीज़ आपको रिपीट, सेम चीज़ें आपको रिपीट नहीं करनी होगी, आपको ऑल्टरनेट पे चलना होगा। यहाँ पे इंटरसेप्ट पे मैंने यहाँ पे दिया, 4 चार्जेस हो चुके हैं। स्लो मोशन में इसने बीम फेंकी थी, आपको ध्यान रखना है। फास्ट फॉरवर्ड बहुत जल्दी फेंकेगा, बहुत जल्दी डेक्स करना है आपको। एंड यहाँ पे पैरी करके हम वापस से नहीं मार सकते इसे, हमें इंटरसेप्ट ही खेलना पड़ेगा। 5 चार्जेस बना लिए हमने, 10 चार्ज बनाने हैं, वोंड हो जाएगा ये सेकंड फेज में भी और हम इसे मार पाएंगे। एंड इंटरसेप्ट करके मारना होगा। यहाँ पे इसका स्पेशल बन गया है, तो ये डेक्स करने का ट्राई करते हैं। ये डेक्स तो मेरे से अच्छे से सारी बीम्स नहीं हो रही थी, लेकिन कोई नहीं, हमने यहाँ पे पैरी करके दिया। मैं डेक्स करने का ट्राई कर रहा था लेकिन नहीं हुआ, हमें इंटरसेप्ट करना होगा यहाँ तो जब ये हैवी फेंकेगा तब। अब ये हैवी फेंका मार सकते हैं। अरे यार ये डेक्स इससे पीछे चला गया, थोड़ा लेट हो गया मैं ना। ओके इंटरसेप्ट कर सकते हैं हम, अच्छी बात यह है कि इंटरसेप्ट कर सकते हैं हम अभी भी। पैरी करके वापस से मार नहीं सकते। ओके यहाँ पे स्पेशल बन गया है, ये स्पेशल फेंकेगा मेरे ख्याल से। ओके स्लो मोशन है तो हम आराम से डेक्स करना है हमें। इंटरसेप्ट कर दिया, पैरी कर सकते हैं हम, पैरी करके मार सकते हैं अब इसे। स्लो मोशन है तो हमें आराम से डेक्स करना है। 7 चार्ज हो चुके हैं यहाँ पे, 3 चार्ज और बनाने, ये फेस खत्म हो जाएगा। अरे यार पिट गया भाई, गलत ही पिट गया। ओके यहाँ पे हैवी दिया इसने, लेकिन मेरे को टाइमिंग सही नहीं बैठी। ओके यहाँ पे एंड ये दिया हमने डेक्स एंड स्लो मोशन। अरे यार एक और चार्ज बना लेता मैं यहाँ पे। ओके गाइज यहाँ पे निक फ्यूरी लेके आया हूँ, हमारे पास 7 चार्जेस है, हमें 3 चार्ज बनाने, पैरी कर लिया हमने यहाँ पे। स्लो फास्ट फॉरवर्ड था, बहुत जल्दी यहाँ पे डेक्स करना था एंड इंटरसेप्ट कर सकते हैं अब हम इसे। ओके या हैवी फेंका यहाँ पे ओपनिंग, अरे शिट मैन। ओके थोड़ा जल्दी से मैं उसको मारने चला गया, उसने मेरे को पेल दिया। 8 चार्ज हो चुके हैं हमारे एंड यहाँ पे हमने पैरी करा है और मारा है, एक और चार्ज बना लिया। पैरी वापस से नहीं कर सकते हैं हम यहाँ पे, हमें ध्यान रखना होगा इस चीज़ का। पैरी करके वापस से नहीं मार सकते, हमें इंटरसेप्ट ही किया। अरे देखो यहाँ पे मैंने पैरी किया, यहाँ पे स्टन हो गया और मार पड़ गई यहाँ पे। देखो गलती हो रही थी यहाँ पे। ओके तो गाइज यहाँ पे एक चार्ज और बनाना है, तो हम पैरी करके मारना ट्राई करते। फास्ट फॉरवर्ड बहुत जल्दी हमें करना होगा, स्ट्राइक। अब हम इसे मार सकते हैं। देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट की इसलिए मैं स्टन हुआ। हमें सेम चीज़ उसके बाद भी रिपीट नहीं करनी है, 10 चार्ज बनाने के बाद भी हमें सेम चीज़ रिपीट नहीं करनी है। यहाँ पे मुझे पता चला था कि हम सेम चीज़ उसके बाद भी रिपीट नहीं कर सकते, इसलिए गाइज आपको भी बता रहा हूँ सेम चीज़ रिपीट नहीं करनी है। जो जो गलतियाँ यहाँ पे हो रही थी वो पता चल रहा था और आगे समझ में आ रहा था ये चीज़ नहीं करनी होगी हमें।
तो हमने वापस से वोंट कर लिए, जल्दी से जल्दी ये फेस खत्म करते हैं और फेज़ 2 भी खत्म होने वाला है। हमें जाना है अब फेज़ 3 में। फेज़ 3 में वापस से हमें odin लाना पड़ेगा। फेज़ 3 में वही सेम चीज़ है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने ऊपर बफ रखने हैं और वही 10 चार्ज हमें वापस से बनाने हैं और भाई वो कंप्लीट हो जाएगा फेज़ 3 भी, यही सेम चीज़ है उसमें। एंड वापस से चलो हमारा स्पेशल 2 बना हुआ है, हम यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड है, बहुत जल्दी हमें डेक्स करना होगा, हम पैरी नहीं कर सकते, हमें इंटरसेप्ट करना होगा वापस से। अब यहाँ पे क्या सीन है, यहाँ पे आपको 2 टैक्टिक्स सेम रिपीट नहीं करनी होगी। आप लोग देख रहे हो वहाँ पे ग्रीन ग्रीन स्टन भी हो चुका है, इंटरसेप्ट भी हो चुका है। फेज 3 में ये चीज़ है, यहाँ पे आपको 2 चीज़ें अगर आप करोगे आपको अगली 2 चीज़ें करनी है। ओके, तो वापस से मैं odin लेके आया हूँ रिवाइव करके। तो यहाँ पे हमने पैरी किया, अब हम पैरी नहीं कर सकते वापस से, हमें यहाँ पे हैवी या तो इंटरसेप्ट देना होगा। हैवी पे हमने मारा है, यहाँ पे आप लोग देखो पैरी और हैवी अब बैन, समझो बैन हो चुके हैं। अब हमें ये नहीं करना, हमें या तो इंटरसेप्ट खेलना है या तो हमें इसको क्या बोलते हैं स्पेशल इसका बनेगा उस पर मारना है हमें, ठीक है। तो ये 4 टैक्टिक्स है आपको मारने की। ओके, तो फेज 3 चल रहा है ये। अभी यहाँ पे हमारे 4 चार्जेस बन चुके हैं, पैरी करके हमने यहाँ पे डेक्स किया तो 5 चार्जेस हो चुके हैं। हम यहाँ पे हैवी दे रहे हैं, इसको हैवी पे मार रहे हैं तो यहाँ पे हैवी भी बैन हो चुका है, 6 चार्ज हो चुके हैं। अब हमें यहाँ तो हमने इंटरसेप्ट किया तो हम यहाँ पे पैरी कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे पैरी का निशान नहीं दिख रहा है, हम पैरी कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन इसे स्पेशल छोड़ दिया। ओके, तो वापस से आया हूँ मैं, कुछ चार्जेस हमने बनाए हैं, 7 चार्जेस बनाए हैं, हमने इंटरसेप्ट किया तो हम इंटरसेप्ट बैन हो चुका है, अब नहीं कर सकते इंटरसेप्ट। हम यहाँ पे पैरी कर सकते हैं, यहाँ तो हैवी पे मारा मैंने इसे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक और डेक्स 9 चार्जेस हम पैरी कर सकते हैं, पैरी पे मार सकते हैं। रेगुलर स्पीड है तो हमें रेगुलरली करना था यहाँ पे डेक्स, लेकिन मैं नहीं कर पाया यहाँ पे। एंड यहाँ पे देखते हैं स्लो मोशन है तो आराम से करना है, डेक्स हो चुका है, अब हमें यहाँ पे बस इसे मारना है। देखो मैंने इसे मारा, मैंने इंटरसेप्ट पे मारा था इसे, इसलिए मैं यहाँ पे स्टन नहीं हुआ। तो अब मारना शुरू करते हैं। यहाँ पे थर्ड फेज चल रहा है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा बफ रखने हैं अपने ऊपर, तो हम डैमेज देना शुरू करते हैं। 77% पे पहुंच चुका है ये, and 74, 73, 71, and again मैं स्पेशल 2 देने वाला हूँ उसे, एंड ये दिया स्पेशल 3, 63%। Let's see देखते हैं किधर तक पहुंचेगा ये। एंड ये पहुंचा है 50% पे, एंड हमें वापस से अब 10 चार्ज बनाने होंगे। तो हम वापस से देखो पैरी किया मैंने, पैरी करके मारा, फास्ट फॉरवर्ड, बहुत जल्दी डेक्स करना है। अब हमारा पैरी बैन हो चुका है, हमें डेक्स करना होगा, या तो इसको हैवी पे मारना होगा, लेकिन इसका स्पेशल बन चुका है तो अभी स्पेशल इसका डेक्स करने का ट्राई करते हैं। यार ये बीम जो फेंकता, सेकंड बीम जो फेंकता था, इससे पता ही नहीं चलता था भाई ये कब फेंकता है, टाइमिंग नहीं बैठ रही थी। ओके, अगेन हम आ चुके हैं यहाँ पे odin को रिवाइव करके, यहाँ पे हमने पैरी करके मारा इसे, एंड हमने डेक्स किया, 2 चार्ज हो चुके हैं, पैरी हमारा बैन हो चुका है, हम वापस से नहीं कर सकते पैरी। अगर पैरी वापस किया हम स्टन हो जाएंगे, मतलब पैरी तो कर सकते हैं लेकिन मार नहीं सकते। यहाँ पे हमने इंटरसेप्ट भी किया तो इसके हैवी, जब तक ये हैवी नहीं फेंकेगा तब तक हम मार नहीं सकते इसे। यहाँ पे हैवी फेंका, स्लो मोशन है, आराम से डेक्स करो, यहाँ पे आपको ईजी टाइम मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे पैरी कर सकते हैं क्योंकि वहां से पैरी हट चुका है, हमारा यहाँ पे हैवी और हमारा यहाँ पे इंटरसेप्ट बैन है।
ओके यहाँ पे डेक्स कर लेते, ये वाली लास्ट बीम डेक्स कर, फास्ट फॉरवर्ड बहुत जल्दी हमें डेक्स करना होगा। 5 चार्जेस हमने बना लिए हैं। यहाँ पे पैरी करके स्लो मोशन है, आराम से डेक्स करो। 6 चार्जेस बना चुके हैं, पैरी हमारा बैन हो चुका है। अब फेज 3 कॉम्प्लिकेटेड है, फिर फेज 4 भी कॉम्प्लिकेटेड है। तो फेज़ 1 और 2 बहुत ईजी है, ये बाद में पता चलता है आपको। पहली बार तो हमेशा मुश्किल ही लगता है। तो हमने पैरी कर लिया, हम वापस से पैरी करके मार नहीं सकते इसे, हम वही हो जाएगा। इंटरसेप्ट हमने किया तो हम यहाँ पे डेक्स नहीं कर पाए, इसलिए हमको चार्ज नहीं मिला। हैवी दिया, हैवी पे हम फास्ट फॉरवर्ड पे हमने डेक्स किया, हम पैरी वापस से कर सकते हैं क्योंकि पैरी हट चुका है वहाँ से, अनबैन हो चुका है पैरी। हमारा इंटरसेप्ट और हमारा हैवी यहाँ पे बैन है, तो ये इसने यहाँ पे मैं नहीं मार सकता था। अगर मैंने मारा होता मैं यहाँ पे स्टन हो जाता। 8 चार्जेस है हमारे पास एंड हम अब मार सकते हैं। यहाँ पे स्पेशल पे मारा, डेक्स किया हमने, 9 चार्ज हो चुके हैं, हम पैरी करके मार सकते हैं इसे। रेगुलर स्पीड 10 हो चुके हैं यहाँ पे। अब ये वाउंडेड हो चुका है, अब हम इसे मारना शुरू करते हैं क्योंकि हमने 10 चार्ज बना लिए थे। अब यहाँ पे ध्यान रखो, आपका पैरी बैन है और आपका स्पेशल पे मारना बैन है। अरे भाई पड़ा नहीं ये वाला। ओके 45% है। I hope कि ये वाला फेज मैं ख़त्म कर दूंगा इसी में। Let's see, देखते 42% पे है ये एंड I hope कि जल्दी से जल्दी ये मरे। 31%, अरे यार मिस हो रहे हैं चांसेस, मेरे को लगता है एक और बार करना पड़ेगा भाई। ओके एंड डैमेज तो मिल रहा है लेकिन मुझे हाँ एक और बार करना पड़ेगा ये। ओके एक और स्पेशल दे तो दिया मैंने, 13% पे है ये, कोई बात नहीं, हमें फिर से 10 चार्ज बनाने होंगे। अरे यार स्पेशल 2 पे पहुंचा दिया और मैं पिटने वाला हूँ अब। ओके डेक्स तो किया मैंने, शौक दिया इसे मेरे को। ओके कोई बात नहीं, हमने ओके हमारा पैरी वापस से बैन हो चुका है, हमने डेक्स कर लिया, यहाँ पे पैरी नहीं कर सकते। हमने इंटरसेप्ट किया, हमारा इंटरसेप्ट भी बैन हो चुका है। अब इसका हैवी फेंकेगा ये जब तो मार सकते। देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट की, यहाँ पे मैं स्टन हो गया एंड यहाँ पे स्पेशल दिया है, स्पेशल पे ओपनिंग मिलेगी, हम मार सकते हैं इसे। स्लो मोशन आराम से डेक्स करो। तीसरा चार्ज भी बना लिए, हमारा पैरी अनबैन हो चुका है, हम पैरी मार सकते हैं इसे। 4 चार्जेस बन चुके हैं, हमारा पैरी बैन हो चुका है, हमें इंटरसेप्ट करना था। जैसे जैसे ये फाइट जाती है वैसे वैसे मैं डेक्स करना सीख जाता हूँ, टाइमिंग हमारी बैठ जाती है। यहाँ पे देखो मैंने हैवी पे इसे मारने का ट्राई किया और यहाँ पे एक चार्ज बना लिया है, मैंने इंटरसेप्ट भी कर लिया। अब हम पैरी कर सकते हैं आराम से, बस शर्त यह है कि मारना दें हमको। देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट की एंड यहाँ पे मार पड़ गई मेरे को। ओके तो गाइज यहाँ से वापस से मैं रिवाइव करके लाया हूँ, हमारे पास 6 चार्जेस है, हम पैरी करके हमने इसे मारा, हमने एक और चार्ज बना लिया है, हमारा पैरी बैन हो चुका है, हमें इंटरसेप्ट करना होगा, यहाँ तो इसके हैवी पे मारना होगा। ओके let's see, देखते हैं। यहाँ पे मैं पैरी करके नहीं मार सकता क्योंकि मैं स्टन हो जाता अगर मैं मारता तो हमारा पैरी बैन है। हम और देखो मैंने इंटरसेप्ट कर दिया, यहाँ पे एक और चार्ज बनाया, तो मतलब ये है कि अब हम यहाँ पे इसके स्पेशल पे मार सकते हैं या तो इसको जब ये हैवी फेंके तब मार सकते हैं। ओके यहाँ पे हमें स्पेशल पे मार सकते हैं, स्लो मोशन है, आराम से डेक्स करो। 9 चार्जेस हो चुके हैं, हमारा पैरी अनबैन हो चुका है, हम पैरी करके मार सकते हैं। स्लो मोशन है, आराम से डेक्स करो। 10 चार्ज हो चुके हैं, अब हमें मारना है। अब देखो मैंने यहाँ पे सेम चीज़ रिपीट की, मैंने फिर से पैरी किया, मेरा पैरी बैन था, मैंने फिर से पैरी पे मारा और मैं स्टन हो गया, मैं मर गया।
इस पूरी फाइट में एक चीज़ ध्यान में रखना, आपको जो भी आपने स्टेप किया होगा आप वो कभी भी रिपीट मत करो, कभी भी वो सेम चीज़ रिपीट मत करो, उसके ऑल्टरनेट पे जाओ। मैंने रिपीट किया, मुझे मार पड़ रही है, मैं आप लोगों को ये वीडियो दिखा रहा हूँ, देखो परफेक्ट नहीं करता हूँ मैं यहाँ पे ये चीज़ मेरी वीडियो में ये समझ में आता है क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी है, आपको ये समझ में ज़रूर आएगा। जो जो गलतियाँ मैं कर रहा हूँ आप लोग उससे सीखो, आप लोग को पता चलेगा ये गलतियाँ नहीं करनी है, क्योंकि यार कभी कभी बहुत सारे लोग ऐसी ऐसी गलती करते हैं। फोर्थ फेज शुरू हो चुका है, अब ये लास्ट फेज है। अब हमें क्या करना है, वापस से 10 चार्ज बनाने हैं। एंड यहाँ पे मेरा इंटरसेप्ट बैन हो चुका है, यहाँ पे मेरा पैरी भी बैन हो चुका है, हमें हैवी पे मारना होगा इसे। एंड एक चार्ज बना लिया, हैवी पे हम मारेंगे इसे। एंड स्लो मोशन है, आराम से डेक्स करो। 2 चार्ज हो चुके हैं, हमारा पैरी अभी भी बैन है, हमें इंटरसेप्ट खेलना होगा, यहाँ पे इंटरसेप्ट पे मारना होगा। यहाँ तो इसका स्पेशल बन गया है, स्पेशल जब छोड़ेगा तब मारेंगे हम इसे। ओके स्पेशल नहीं छोड़ रहा भाई, मैं इसको पीछे धकेल रहा हूँ ताकि मैं कॉर्नर ना हो जाऊँ, क्योंकि पीछे जाएगा तो ही अच्छा रहेगा। ओके रेगुलर स्पीड, ओके ये अब यहाँ पे ये अपने स्पेशल्स भी स्पीड के हिसाब से मारने लगता है। रेगुलर स्पीड है, आराम से डेक्स करो। 3 चार्ज हो चुके हैं आपके यहाँ पे। एंड ये स्लो मोशन में मारने लगा यहाँ पे स्पेशल्स, तो आराम से दूसरा डेक्स स्लो मोशन वाला मैं डेक्स कर लेता हूँ आराम से भाई। यहाँ पे देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट की, यहाँ पे डेक्स मैं यहाँ पे स्टन हो गया। ओके तो गाइज यहाँ पे फोर्थ फेज चल रहा है, लास्ट फेज है, बस एक बार मारना है और उसके बाद मर गया। इंटरसेप्ट हमने खेला है, 4 चार्जेस हो चुके हैं हमारे। इंटरसेप्ट हमारा बैन है, पैरी करके हमने इसे मारा, यहाँ पे डेक्स किया, 5 चार्ज हो चुके हैं, पैरी भी बैन हो चुका है, इंटरसेप्ट भी बैन हो चुका है। आप सिर्फ हैवी पे मार सकते हो और स्पेशल पे मार सकते हैं। यहाँ पे हैवी पे मारने का ट्राई किया, 6 चार्ज हो चुके हैं हमारे यहाँ पे। हमारा इंटरसेप्ट अनबैन हो चुका है, हम इंटरसेप्ट पे मार सकते हैं। स्लो मोशन में इसे स्पेशल दिया है अपना, यहाँ पे हम डेक्स कर सकते हैं, ये किया हमने डेक्स एंड ये किया हमने डेक्स, एक और अब मार सकते हैं हम इसे स्लो मोशन में। एक और चार्ज बनने वाला था यार, एक ही परसेंट पे था मैं। ओके गाइज यहाँ पे वापस से मैं निक फ्यूरी को लेके आया हूँ एंड यहाँ पे स्टार्ट करते हैं वापस से। हमारे पास 8 चार्जेस है, हमने पैरी करके मारा इसे, वापस से हमारा पैरी बैन हो चुका है। हम यहाँ पे हैवी पे मार सकते हैं इसे, स्लो मोशन है, आराम से एक और बनाओ। हमें इंटरसेप्ट पे मारना होगा इसे। यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, मैंने मारा इसे एंड ये वाउंड हो चुका है। अब मारना शुरू करते हैं इसे। फोर्थ फेज चल रहा है, लास्ट फेज है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसे मारना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज मिले हमें यहाँ पे। एंड आप लोग देख रहे हो डैमेज 17K 19K critical भाई, क्या क्रिटिकल मिल रहे हैं भाई। ओहो मैंने एक अटैक मिस कर दिया यार। 43%, 40% एंड 30% पहुंच चुका है, ये लगभग ख़त्म हो चुका था ये फेज़। एंड कोई बात नहीं, हम यहाँ पे स्टन कर पाए हैं एंड यहाँ पे मारा हमने। ओके हमारा पैरी बैन हो चुका है वापस से, हमें यहाँ पे इंटरसेप्ट करना होगा इसे। एंड स्पेशल बन चुका है इसका, एक बार स्पेशल फास्ट फॉरवर्ड बहुत जल्दी मारेगा ये, तो भाई जल्दी का तो समझ में आता नहीं अपने को। एंड डेक्स कर लिया, एक चार्ज वापस से बना लिया है। हम यहाँ पे हैवी पे मार सकते हैं इसे। एंड यहाँ पे अगेन स्पेशल बन चुका है इसका। अरे शिट, ये पड़ गई, ये वाली बीम पड़ गई, कोई बात नहीं, 23% बचा है, अगले फिर से रिवाइव करके आते हैं।
ओके गाइज, आपको चार्ज बनाने के दो तरीके हैं, या तो आप पैरी करो इसकी बीम्स को, या तो आप डेक्स करो इसकी बीम को। जितनी बार डेक्स करोगे उतने चार्ज बनेंगे, जितनी बार पैरी करोगे उतना चार्ज मिलता चला जाएगा। मैं पैरी नहीं कर पा रहा था, मैं डेक्स कर पा रहा था, इसलिए मैं चार्जेस बना पा रहा था। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो मेरा पैरी और हैवी बैन है, तो हमें इंटरसेप्ट ही करना होगा, इंटरसेप्ट पे ही मारना होगा यहाँ पे इसे, वरना हम स्टन हो जाएंगे अगर हम सेम चीज़ रिपीट करेंगे। एक चार्ज और बनाना है, उसके बाद में ये फेस भी ख़त्म हो जाएगा। तो I hope कि मैं वो चार्ज बना लूँगा। फास्ट फॉरवर्ड, काफ़ी जल्दी ये डेक्स करने वाला है ये। एंड यहाँ पे ओके स्लो मोशन है तो आराम से करेंगे डेक्स। अब हमें स्ट्राइक करना है यहाँ पे, तो हम पैरी करके मारा है हमने यहाँ पे। आप लोग देखो मैंने सेम चीज़ रिपीट नहीं की है, इसलिए इसे मार पाया। तो I think ये फेस ख़त्म हो चुका है अब। एंड हमने कैंग को भी मार चुके हैं, और पैरागॉन तो मैंने आप लोगों को बताया था कब मैं बन गया था। एंड ये अरे भाई मर क्यों नहीं रहा है? ओके, ये स्लो मोशन में क्यों दिखा रहा है? ओके तो गाइज हमने यहाँ पे कैंग को मार दिया। मुझे नहीं पता कितनी रिवाइव यहाँ पे लगे, लेकिन इस वीडियो से आपको ये समझ में आएगा क्या क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी है। परफेक्ट तो आप कहीं और भी देख सकते हो, बहुत सारी वीडियोस है, लेकिन क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी है आप लोग इस वीडियो में सीख सकते हो। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर लाइक करो। ये रहे यहाँ पे रिवॉर्ड्स, एंड मैं यहाँ पे कौन सा लेने वाला हूँ, मैं यहाँ पे वैसे कॉस्मिक ले लिया मैंने यहाँ पे। एंड हमें 2 से 3 का एक जैम मिला है, रैंक 2 से 3 का एक जैम मिला है, हमें 6 स्टार अवेकनिंग जैम मिला है, हमें 6 स्टार नेक्सस मिला है, जो कि मैंने आपको शायद से क्रिस्टल ओपनिंग में देख भी लिया होगा आप लोगों ने। हमें 6 स्टार के वो मिले हैं सिग्नेचर स्टोन। तो I hope आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो। पसंद आया तो ज़रूर लाइक करो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो, और मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो में। अपना ख्याल रखो, तब तक के लिए बाय बाय।